आइए जानते हैं श्री रमण महर्षि को मृत्यु का अनुभव किस प्रकार हुआ और कितनी उम्र में हुआ। तिरुचली में वकील सुंदरम अय्यर और अलगम्मल का 30 दिसंबर अठारह को जन्मा दूसरा बेटा वेंकटरमन आगे चलकर महर्षि रमन के नाम से प्रसिद्ध हुए। श्री रमन की प्रारंभिक शिक्षा तिरुचली और दिंदुगुल में हुई। श्री रमन को सत्रह वर्ष की आयु में मृत्यु का अनुभव हुआ। वेंकटरमन ने सत्रह वर्ष में प्रवेश किया ही था। अठारह सौ छियानवे के मध्य महान जागरण ने उनके निरुद्देश्य एवं जड़ जीवन को उच्च स्तरीय बोध में परिवर्तित कर दिया। यह वह आयु है जिसमें संसार के महानतम व्यक्तियों ने अपने भीतर परिवर्तन का अनुभव किया, एक नए जीवन की शुरुआत की। स्वयं के आदर्शों या प्रकृति में परिवर्तन को समझ पाना बहुत ही कठिन है, विशेषकर उस व्यक्ति में जो कोई प्रदर्शन नहीं करता और आत्मकेंद्रित रहता है, जो अपने विचारों एवं अनुभवों को कभी भी व्यक्त नहीं करता। वेंकटरमन इसी प्रकार के व्यक्ति थे। उनसे उनके मित्र एवं भाई भी परेशान रहते थे। इसीलिए जागरण के उस महान परिवर्तन का वर्णन उन्हीं के शब्दों में करना अधिक उपयुक्त एवं उचित होगा। इस घटना के बहुत समय बाद श्री रमण महर्षि की प्रथम जीवनी सेल्फ रियलाइजेशन के रचनाकार श्री बी वी नरसिंह स्वामी ने उपरोक्त विषय पर महर्षि से प्रथम बार बातचीत की। उसका सारांश इस प्रकार है। मृत्यु का भय उन्हें मदुरई छोड़ने के छः सप्ताह पूर्व हुआ था। वह भय केवल एक थोड़ी देर के लिए ही था। उस समय उत्तेजना की एक चमक थी, जिसे मोटे तौर पर ताप के रूप में वर्णन किया जा सकता है, किंतु शरीर में अधिक ताप होना स्पष्ट नहीं था और ना ही शरीर में पसीना आ रहा था। ऐसा लगा जैसे कि किसी दिव्य शक्ति ने उनके ऊपर कब्जा कर रखा है। उसने मानसिक दृष्टिकोण एवं आदतों को परिवर्तित कर दिया। पहले भोजन में एक की तुलना में दूसरे की कुछ प्राथमिकता रहती थी, किंतु वह प्रवृत्ति एकदम ही टूट गई और सभी प्रकार के भोजन, चाहे स्वादिष्ट हों या अस्वादिष्ट, अच्छे हों या दूषित, उदासीनता के समान भाव से निगल जाते थे। पढ़ाई एवं उत्तरदायियों के प्रति पूर्ण उदासीनता हो गई। पन्ने पलटते हुए वे यंत्रवत पढ़ाई करते ताकि दूसरे देखने वाले समझें कि वह पढ़ रहे हैं। वास्तव में वे अपना ध्यान पुस्तकों की ओर कभी निर्देशित नहीं कर सके।
परिणाम स्वरूप उनके विषय में कुछ भी समझ नहीं आ पाया। इसी प्रकार सदैव उस शक्ति के नियंत्रण में रहते हुए वह एक सामाजिक उत्तरदायित्व पूरा करते और वह उनका मन हर प्रकार की संसारिक एक्टिविटीज़ में अनुपस्थित रहता। मन स्वयं ही आत्मा में मोहित एवं आकर्षित रहता। घर द्वारा दिए गए हर भार को वह विनम्रता और सहनशीलता के साथ वहन करते। अंतर्मुखी एवं आत्म अभिमुखी अवस्था ने पूर्व के सभी अनुभव एवं रुचियों को निगल लिया। वह भय केवल प्रथम दिन जागरण के दिन था उन्हें। मृत्यु का यह आकस्मिक भय बाह्य वस्तुओं के प्रति उदासीनता के कारण नहीं था। इससे दो नई प्रवृत्तियाँ आरंभ हो गई। पहली अंतर अवलोकन की आदत, जिसमें ध्यान निरंतर आत्मा पर मुड़ा रहता। दूसरी, मदुरई के मंदिर में जाने पर भावात्मक आँसू आना। वास्तव अन्वेषण मैं कौन हूँ की खोज प्रथम दिन के परिवर्तन से पूरी हो गई। स्वाभाविक रूप से वह सोचने लगे, अपनी स्वयं की प्रकृति के अन्वेषण के लिए उन्होंने गोता लगाया। यह शरीर मरने जा रहा है। स्थूल भौतिक शरीर को संबोधित करते हुए उन्होंने अपने आप से कहा, मानव अस्तित्व में कोई सूक्ष्म शरीर होता है, उसके बारे में उनको कोई धारणा नहीं थी। उनके मन के बारे में भी वह नहीं सोचते थे। शरीर से आशय उनका सिर्फ भौतिक शरीर से था। वह इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि यह शरीर मर गया और कड़ा हो गया। तब उन्हें कैसा प्रतीत होता है कि उनका शरीर वास्तव में कड़ा हो गया। वे उन्होंने अपने आप को स्वयं एक लाश की तरह निश्चेष्ट सीढ़ियों पर फैला दिया, किंतु वह मरे नहीं थे, बल्कि जीवित चैतन्य एवं अस्तित्ववान थे। इसलिए उनके भीतर एक प्रश्न उदित हुआ, यह कि मैं क्या हूँ, यह शरीर क्या है, कौन स्वयं को मैं कहता है। इसलिए उन्होंने मुंह को सख्ती से बंद रखा और निश्चय किया कि मुंह से वह किसी भी प्रकार के अन्य अक्षर का उच्चारण ना करें। उस समय भी उन्होंने अपने आप को भीतर पाया कि मैं कहाँ, मैं वहाँ है, उसकी ध्वनि वहाँ थी जिसे हम मैं कहते या अनुभव करते हैं, वह वहाँ था। वह क्या है? उन्होंने अनुभव किया कि एक शक्ति, एक विद्युत, एक ऊर्जा केंद्र शरीर में कार्य कर रहा है, जो शरीर की जड़ता या क्रियाशीलता से परे है, यद्यपि कि इनके संदर्भ में वह अस्तित्ववान है। यह वह विद्युत शक्ति या केंद्र है जिससे आत्मा मुक्त है, जिसने उन्हें क्रियाशील एवं गतिशील रखा, किंतु यह पहली बार था जब इन्हें इसकी जानकारी मिली। इसके पूर्व उन्हें अपने आत्मा के बारे में कोई जानकारी नहीं थी।
उस ऊर्जामय स्रोत के ध्यान में लीन अपना समय वह व्यतीत करते रहे। वह उस निष्कर्ष पर पहुँचने के बाद, जैसा कि उन्होंने कहा कि छः सप्ताह के प्रथम दिन नए जीवन में जागरण के दिन मृत्यु का भय समाप्त हो गया। उनके विचारों में अब कोई उसका कोई दूसरा स्थान नहीं था। वह एक अस्तित्ववान, एक सूक्ष्म शक्ति थे जिसे मृत्यु का कोई भय नहीं। इसलिए नए जीवन से संपन्न होने वाली क्रियाओं एवं बाद के विकास में भय का कोई समावेश नहीं था। इन इन सबसे उन्हें बहुत शक्ति विद्युत मिला। व्यक्तिगत परमात्मा जिसे वह ईश्वर कहते थे के साथ एक रूपता की कोई अवधारणा नहीं थी। अव्यक्तिक निरपेक्ष ब्रह्म के बारे में तब उनकी कल्पना नहीं थी। उन्होंने ब्रह्म का नाम भी नहीं सुना था। पेरिय पुराणम एवं बाइबल के कुछ पाठों के अतिरिक्त उन्होंने भगवत गीता या अन्य किसी धार्मिक ग्रंथ का अध्ययन नहीं किया था। उन्होंने केवल विवेकानंद के शिकागो भाषण की भी एक प्रति देखी थी, किंतु उसे पढ़ा नहीं था। तब उनके नाम का भी उनको ठीक से उच्चारण भी नहीं कर पाते थे। वह उन्हें व्याकानंद उच्चारित करते थे। ईश्वर की वर्तमान कल्पनाओं के अतिरिक्त उन्हें धार्मिक दर्शन की भी कोई कल्पना नहीं थी। वह अनंत रूप से शक्तिशाली सर्वत्र व्याप्त व्यक्ति हैं, जिसका प्रतिनिधित्व करने वाली मूर्तियों के द्वारा विशिष्ट स्थलों पर वह पूजित है, यह वह जानते थे। यह तथा इसी प्रकार के विचार उन्हें पेरिय पुराणम एवं बाइबल से मिले थे के द्वारा उन्होंने उसके बारे में जाना। अरुणाचल मंदिर में उन्होंने अपनी आत्मा एवं ब्रह्म की एकरूपता तथा बाद में निरपेक्ष ब्रह्म से एकरूपता को जाना। और फिर उन्होंने ऋभु गीता से सुना था, वह केवल अनुभव कर रहे थे कि हर चीज़ उस शक्ति द्वारा संचालित है, मेरे द्वारा नहीं। उसी अनुभूति के साथ उन्होंने अपना विदाई नोट लिखा तथा घर छोड़ दिया। इस शक्ति को उन्होंने अपना संकुचित मैं मानना छोड़ दिया। विद्युत या आत्मा जिसे उन्होंने अनुभव किया वह मेरा आत्मा था, कोई अध्यारोपण नहीं। जबकि दूसरी ओर जागरण ने उन्हें निरंतर यह विचार या अनुभव दिया कि मेरी आत्मा एक विद्युत, एक शक्ति है जिसमें मैं निरंतर लीन रहता, चाहे कुछ भी कार्य करता रहूँ। साथ ही उसका आधिपत्य भी उन्हें मीनाक्षी सुंदरेश्वर मंदिर ले जाता था। पहले वहाँ के मित्रों के साथ वह कभी-कभी जाते थे, किंतु उस समय उल्लेखनीय किसी भावात्मक प्रभाव की उत्पत्ति नहीं थी तथा उनकी आदतों में अति अल्प परिवर्तन हुआ। किंतु आत्मजागरण के बाद वह लगभग हर शाम वहाँ जाते।
और उस मनोग्रस्तता में वहाँ जाकर अकेले लंबे समय तक शिव नटराज, मीनाक्षी एवं तिरसठ संतों के समक्ष खड़े रहते। वह सिसकते और आँसू बहाते तथा भाव आवेश में कांपते थे। वे किसी विशिष्ट चीज की अपेक्षा से प्रार्थना नहीं करते थे, यद्यपि उन्होंने उस सर्वोच्च की इच्छा एवं प्रार्थना की। नरसिंह स्वामी ने इस विषय पर पुनः प्रश्न किया तथा भगवान ने निम्न उत्तर दिया। यह मृत्यु का भय नहीं था जो श्री रमण महर्षि को छह सप्ताह तक मदुरई मंदिर ले गया। वे अपने चाचा के मकान की सीढ़ियों पर था, थे और भय ने थोड़ी देर तक उन्हें जकड़ लिया और इससे दिव्य शक्ति उदित हुई। उस मनोग्रस्तता ने उन्हें अंतरालोकी बना दिया तथा निरंतर अपनी स्वयं की प्रकृति की ओर देखने को प्रेरित किया। वही शक्ति उन्हें मंदिर ले गई। बिना किसी दुख या प्रसन्नता के उन्होंने सिसके और रुले, बहुत ज़्यादा रोए और उसी ने इच्छा उत्पन्न की कि उन्हें उन तिरसठ संतों की तरह होना चाहिए और इसके लिए बिना कोई विशेष अपेक्षा के ईश्वर का अनुग्रह एवं वरदान प्राप्त करना चाहिए। उस समय उनके मन में मृत्यु का कोई भय नहीं था, न ही उन्होंने मृत्यु से मुक्त होने की प्रार्थना की। उन छह सप्तों के पूर्व या छह सप्तों की अवधि में उन, उन वह यह भी नहीं जानते थे कि धरती पर जीवन दुखों से भरा हुआ है। संसार या मानव जीवन या जीवनों से मुक्ति के लिए भी उन्होंने कोई प्रार्थना नहीं की। यहाँ आने और पुस्तकें पढ़ने के बाद ही उन्होंने संसार एवं बंधनों के बारे में जाना। जीवन संताप से भरा है या जीवन अनैच्छिक है, इस विचार को भी उन्होंने मन में कभी भी स्थान नहीं दिया। आत्मा आवेशम अभी तक विद्यमान है। शास्त्रों की भाषा पढ़ने के बाद उन्हें परिलक्षित हुआ उस दिव्य शक्ति के शुद्ध मानस, अखंडाकाश, वृत्ति, प्रज्ञा आदि नाम दिए जा सकते हैं, अर्थात ईश्वर या ज्ञानी की मन में मन की अवस्था। यह कैसा था कि वहाँ भिन्नता का अनुभव था और प्रार्थना की गई कि वह तिरसठ संतों जैसा हो जाएँ और ईश्वर का अनुग्रह प्राप्त करें। अखंडा आकाश शक्ति उनके साथ खेल रही थी तथा उसकी इच्छा, उनकी इच्छा के बावजूद बनी हुई थी। बाद के दिनों में उनकी साधना के बारे में पूछा जाने पर बिना किसी झिझक के उन्होंने निम्नलिखित उत्तर दिया। उन्होंने कहा, मुझे साधना के बारे में किसी अवधि का ध्यान नहीं है। मैंने कभी कोई प्राणायाम या जप नहीं किया। मुझे किसी मंत्र का ज्ञान ना था। मैंने कभी कोई साधना नहीं की। मुझे यह भी मालूम नहीं कि साधना क्या है। ध्यान या एकाग्रता के बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं थी। बहुत समय बाद मुझे ज्ञात हुआ कि साधना क्या है तथा यह कितने प्रकार की होती है। यदि कोई वस्तु या चीज़ हमसे अलग होती है तो उसके बारे में सोचता। यदि किसी लक्ष्य को पाना रहता तो उसकी प्राप्ति के लिए मैं साधना करता। ऐसा कुछ भी नहीं था जिसे मैं प्राप्त करना चाहता था। बाद में उन वस्तुओं के बारे में सुनने के बाद भी मेरा मन कभी भी उनकी ओर आकर्षित नहीं हुआ। अभी वह उनकी ओर ध्यान देने से इनकार करते हैं। साधना किसी चीज़ की प्राप्ति का साधन है। प्राप्त करने योग्य ऐसी कौन सी चीज़ है जो पहले से हमारे पास नहीं है? ध्यान या एकाग्रता में हमें हर चीज़ के बारे में सोचना बंद करके स्थिर होना पड़ता है। इस सहज अवस्था के कई नाम दिए जा सकते हैं, मोक्ष, ज्ञान, आत्म साक्षात्कार आदि। इन नामों ने भी कई विवादों का को जन्म दिया। तथ्य यह है कि उन्होंने कहा कि मैंने कुछ नहीं किया, किसी उच्च शक्ति ने मुझे अपनी गिरफ्त में कर लिया और मैं पूरी तरह से उसके हाथों में रहा। एक समय था जब मैं अपनी आँखें बंद किए रहता था। उसका अर्थ यह नहीं कि मैं तब किसी साधना का अभ्यास कर रहा होता था। अभी भी मैं कभी-कभी आँखें बंद किए रहता हूँ। यदि मैं आँखें बंद किए हुए बैठा हूँ तो लोग कहते हैं कि मैं समाधि में था। जब मैं बात नहीं करता तो वे कहते हैं कि मैं मौन में था। यदि लोग कहते हैं कि उस समय साधनारत था तो उन्हें कहने दो, इससे मेरे ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। निसंदेह पुस्तकें श्रवण, मनन, निदिध्यासन, समाधि और साक्षात्कार के बारे में बताती हैं। प्रायः लोग सोचते हैं कि विस्तृत साधना के अभ्यास से किसी दिन उन पर आत्मा का अवतरण एक विशाल रूप में होगा और तब उन्हें साक्षात्कार होगा। हम सदैव साक्षात हैं, तो उसे पाने के लिए कर्म की क्या आवश्यकता है? आत्मा साक्षात है, उसे प्राप्त करने हेतु किस कार्य की आवश्यकता है? हम सामान्यतः जिसे साक्षात या प्रत्यक्ष मानते हैं वह परिवर्तनशील है, दिखाई पड़ता एवं विलुप्त हो जाता है। जो साक्षात नहीं है उसे हम साक्षात मानते हैं। हम सदैव हैं, हमारे जितना प्रत्यक्ष कुछ और हो ही नहीं सकता।
इसके बारे में हम कहते हैं कि हमें सभी साधनाओं के बाद साक्षात्कार करना है। इससे बढ़कर अज्ञान और क्या होगा। कुछ करने से आत्मा की प्राप्ति नहीं होती, बल्कि स्वयं को कुछ करने से रोकने से, सदैव स्थिर रहने और वास्तव में वह जो है उसमें अवस्थित रहने और हम जैसे हैं वैसा ही बना रहने से होती है। न अयम आत्मा प्रवचनेन लभ्यो न मेधया न बहुना श्रुतेन यमेवैष वृणते तेन लभ्य तस्येष आत्मा विवृणतु तनुश्यामा। कठोपनिषद। इस आत्मा की प्राप्ति ना वेदों के पाठ, ना तीव्र बुद्धि, ना ही शास्त्रों के श्रवण से हो सकती है। वह जिसे चुनता है, इसकी प्राप्ति करता है, उसको आत्मा अपना स्वरूप प्रकट कर देता है। आत्मबोध के बाद वेंकटरमन श्री रमण महर्षि पढ़ाई एवं सामाजिक दायित्वों के प्रति उदासीन हो गए और अधिकांश समय आत्मध्यान में बैठे रहते। इसका प्रभाव उनके बाह्य जीवन पर भी पड़ने लगा। उनके चाचा एवं भाई को अनुभव हुआ कि धार्मिकता एवं भावुकता से वेंकटरमन श्री रमण महर्षि की तीव्र वृद्धि समाप्त हो जाएगी। स्कूल में कक्षा के पाठों की निरंतर उपेक्षा होने लगी। इसके फलस्वरूप अध्यापक भी धैर्य नहीं कर सके और उन्हें दंडित करने लगे। ये सभी चीज़ें आने वाली किसी संकट का संदेश दे रही थी। उस संकट का आगमन 29 अगस्त अठारह सौ छियानवे को शनिवार के दिन हुआ। अंग्रेजी व्याकरण के एक पाठ को वे सही ढंग से याद करने में असफल रहे। इसके बाद अध्यापक ने दंड स्वरूप उन्हें अंग्रेजी व्याकरण के एक पाठ को तीन बार लिखने को लाने को कहा। घर की सीढ़ियों के ऊपर बैठकर वह लिखने लगे। दो बार लिखने के बाद वह तीसरी बार जब लिख रहे थे, अचानक उस यंत्रवत अभ्यास के प्रति आत्मा ने विद्रोह किया। उन्होंने पुस्तक एवं कॉपी को किनारे पर रख दिया और बैठकर अपने अंतर्ध्यान में लीन हो गए। उनके भाई उन्हें देख रहे थे। उन्हें ठीक करने के इरादे से वे चिल्लाए, जो इस तरह का व्यवहार करता है उसके लिए यह सब क्यों? उनका अर्थ स्पष्ट था, अपनी पढ़ाई, घरेलू एवं सामाजिक दायित्वों से जो असंसारिक ध्यान को वरीयता देता हो, उसे समाज के बीच क्यों रहना चाहिए? इस तरह के व्यंग बड़े भाई ने विगत चार या पाँच सप्ताहों में कई बार किया, किंतु वेंकटरमन श्री रमण महर्षि ने उस पर गंभीर रूप से ध्यान नहीं दिया। किंतु इस बार की चोट गहरी थी। तब श्री रमण ने सोचा, मेरे भाई जो कहते हैं वह बिल्कुल सच है, अब यहाँ मेरा क्या काम है। विगत नवंबर में उन्हें अरुणाचल के नाम ने रोमांचित किया था। अचानक अरुणाचल का विचार सामने आया। इस विचार ने उनकी आत्माओं को गिरफ्त में लेकर तुरंत वहाँ से दूर अरुणाचल आने को प्रेरित किया। क्या यह सर्वज्ञ, सर्वदृष्टा, सर्वशक्तिमान अरुणाचल नहीं है जो उन्हें आने के लिए पुकार रहा है? उन्होंने निश्चय किया कि निश्चित ही अरुणाचल की पुकार है, स्वर्ग के पिता की पुकार है। तत्पश्चात वह अरुणाचल जाने के लिए मार्ग एवं साधन ढूँढने लगे। यह सब चुपचाप किया जाना चाहिए ताकि कोई रिश्तेदार उन्हें खोजकर वापस लाने में समर्थ न हो सके। एक बार अरुणाचल पहुँचने के बाद सदा वहीं रहना चाहिए, यह सोचते हुए वह अपने ध्यान से उठ गए और अपने भाई से बोले, उन्हें विद्युत के एक विशेष क्लास में भाग होने के लिए बारह बजे स्कूल जाना है। बड़े भाई को बिल्कुल भी कल्पना नहीं थी कि वह छोटे भाई को उसकी तिरुवन्नामलई की यात्रा के लिए आर्थिक सहयोग देने जा रहे हैं। उन्होंने कहा, अच्छा, नीचे रखे बक्से में से पाँच रुपये ले जाना मत भूलना तथा उससे मेरी कॉलेज की फीस जमा करा देना। यह अदृश्य सत्ता के सहयोग का नवीन प्रकटीकरण था। वह नीचे गए, भोजन किया तथा चाची से पाँच रुपये प्राप्त किए। उन्होंने जल्दबाजी में एक अपूर्ण नक्शा देखा जिसमें अठारह सौ बानवे में आरंभ की गई विलुपुरम तिरुवन्नामलई काटपट्टी रेलवे लाइन का उल्लेख नहीं था। उस नक्शे के अनुसार मदुरई एगमोर रेलवे लाइन पर तिरुवन्नामलई के सबसे निकट स्टेशन तिंडीवनम था। यह निष्कर्ष निकालते हुए कि उन्हें तिंडीवनम जाने के लिए तीन रुपये पर्याप्त होंगे, उन्होंने शेष दो रुपये एक पत्र के साथ अपने भाई की पुस्तक में इस प्रकार रखा कि उसे आसानी से देखा जा सके तथा हमेशा के लिए मदुरई को छोड़ दिया। और विदाई के उनके इस प्रकार के शब्द थे। श्री रमण ने लिखा कि मैं अपने पिता की खोज में उनके निर्देश एवं आज्ञा से यहाँ से जा रहा हूँ। यह यात्रा केवल एक पावन उपक्रम के लिए है, इसलिए इस कृत्य पर किसी को दुख करने की आवश्यकता नहीं है। इसकी खोज करने में कोई पैसा खर्च करने की आवश्यकता नहीं। आपकी फीस अभी तक जमा नहीं हुई, दो रुपये इसके साथ संलग्न हैं।
इस प्रकार का पत्र के नीचे हस्ताक्षर के साथ पर, इस हस्ताक्षर के स्थान पर एक डोटी सी सीधी लाइन खींची हुई थी। वाक्यों के गठन में एक गहरा अर्थ छिपा था। प्रथम वाक्य मैं से आरंभ होकर दूसरे में यह के रूप में बदल गया और यह भी पत्र के अंत में लुप्त हो गया, जिसकी समाप्ति पर हस्ताक्षर की अनुपस्थिति में होती है। पत्र वेंकटरमन की उस समय की मानसिक एवं आध्यात्मिक स्थिति पर प्रकाश डालता है। सामान्यतः घर और अपने प्रियजनों को छोड़ने पर दुख होता है, किंतु आश्चर्यजनक रूप से इस प्रकार के किसी विचार ने उन्हें व्यथित नहीं किया। भावनाओं के सागर ने उनके संपूर्ण अस्तित्व को निगल लिया और कुछ भी सोचने की गुंजाइश नहीं छोड़ी। आत्मा के गहन प्रेम ने पूरी तरह से प्रियजनों की उपेक्षा कर दी। वह उन्हें खोज में परेशान होने के लिए मुक्त देखना चाहते थे। भविष्य के प्रति उनके भय के प्रति भी वे आश्वस्त करते थे कि वह सुरक्षित हाथों में हैं तथा पिता के नियंत्रण एवं आज्ञा से वह जा रहे हैं। उनका लक्ष्य उसकी खोज करना है। वह अपने भाई को सूचित भी करते हैं कि उनकी स्कूल फीस जमा नहीं की गई तथा शेष दो रुपये भी पत्र के साथ छोड़ दिए। सिक्के का यह एक भौतिक पक्ष है, दूसरा पक्ष आध्यात्मिक। यहाँ हमें श्री वेंकटरमन की मुख्य विशेषता ईश्वर के प्रति विश्वास में वृद्धि का पता चलता है। अरुणाचल जो उन्हें पुकार रहा था, उस नाम का चेतन या अचेतन रूप ने छूटना यह बताता है कि वह अपने लक्ष्य में रहस्य उजागर नहीं करना चाहते थे। पत्र एक दूसरी महत्वपूर्ण विशेषता दर्शाता है जिसका उल्लेख करना अति आवश्यक है। वह है पत्र में यह शब्द प्रयोग किया जाना। यह शब्द प्रयोग वाक्य के आरंभ में मैं से होता है। यहाँ व्यक्तिगत चेतना का दर्शक पाठक को होता है। पत्र में मैं के बाद दूसरा संबोधन है अपने पिता। यहाँ आधार रहित अहंकार लुप्त हो जाता है तथा जो शेष बचा है वह ईश्वर का पुत्र, वह अपने पिता जैसा है। एक आत्मा एक मिट्टी का घरौंदा नहीं है। देहात्म वृत्ति मैं शरीर हूँ का विचार का लुप्त हो जाना लेखक की आत्मज्ञान की अवस्था का बोध कराती है। द्वितीय वाक्य में त्रिणु वर्णा वर्णा मल्लई की यात्रा में अपने आप को तृतीय पुरुष यह के रूप में, ना कि प्रथम पुरुष मैं के रूप में व्यक्त करना विशेष महत्व का है। मदुरई छोड़कर जो त्रिणु वर्णा मल्लई द्वितीय पंक्ति के बाद के लिए जाता है, वह एक सीमित जीव बोध नहीं है। वह तो पहले ही ईश्वर में विलीन हो गया। आत्मा से अलग दिखाई पड़ने वाला शरीर का संबोधन टूट गया। चौथे वाक्य में लेखक पूरी तरह से लुप्त हैं और संबोधन है, इसकी खोज करने में यहाँ लगता है जैसे पत्र शरीर की असारता एवं नश्वरता का बोध करा रहा है। पत्र का अंत खींची गई डॉट सी छोटी सी सीधी पंक्ति से होता है, जहाँ कोई हस्ताक्षर नहीं है। मैं से आरंभ व्यक्तित्व, यह मैं विकलित हो गया तथा बाद में उस स्थान एवं उस समय में पत्र में हस्ताक्षर करने वाला कोई बचा ही नहीं था। हस्ताक्षर की उपेक्षा समय की कमी या ट्रेन पकड़ने की जल्दी के कारण नहीं हुई। पत्र के ये संकेत उनके व्यक्तिगत परिवर्तन के बारे में कितने स्पष्ट हैं। हरि ओम तत्सत।